चलिए, तो हम लोग बात कर रहे थे वनडे एग्जाम को ध्यान में रखते हुए आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस ले रहा हूँ और उनके विस्तार से आंसर बता दिए जाते हैं। तो एक तरह से आप अगर दस क्वेश्चन भी सॉल्व करते हैं तो तीस तरह के आप क्वेश्चन सॉल्व करने की स्थिति में पहुंच जाएंगे इन क्वेश्चंस को लगाने के बाद। याद रखिए, इस तरह के हम लोग पांच टेस्ट आपके ख़त्म कर चुके हैं, ये आपका छठवां टेस्ट है। और मेरा वनडे एग्जाम का कहने का मतलब ये होता है कि इस तरह के इस प्रकृति के क्वेश्चंस जिस भी परीक्षा में पूछे जाते हों आपका, फिर चाहे एस एस सी हो, Railway हो, Bank हो, इस तरह के जो भी एग्जाम होते हों उन सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। और याद रखिए, आपकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सभी के मैं हज़ार से पंद्रह सौ क्वेश्चंस तक सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है। तो इतना करवा दूंगा कि आपका मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर कोई क्वेश्चंस जाएगा। और याद रखिए, वैसे आपको इतना मटेरियल प्रोवाइड करवा चुका हूँ कि आपका कोई भी कंप्यूटर साइंस हो या फिर कोई भी जीएस में कोई भी पार्ट हो आपका बिल्कुल नहीं छूटेगा। और आप लोग क्लास प्लेलिस्ट सूची में एक बार जाकर ज़रूर देख लीजिए आप लोग क्या क्या आपको मिल चुका है। और कई बच्चे पूछ रहे थे कि वो मेरे पास नोटिफिकेशन नहीं आता है, तो याद रखिए जो बेल आइकन है इसे प्रेस ज़रूर कर लें, इससे जो भी आपका लेक्चर अप, अपलोड होता है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो चलते हम लोग छठवें टेस्ट का आपका पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्या है हमारा पहला क्वेश्चन? जुझार सिंह बुंदेला ने किसके खिलाफ विद्रोह किया था? जुझार सिंह बुंदेला ने किसके विरुद्ध, मतलब किसके विरुद्ध खिलाफ विद्रोह किया था? तो आप सभी को पता होगा कि ये थे शाहजहां। क्या होगा? C option, Shahjahan. आपने सुना होगा कि जुझार सिंह राजा वीर सिंह बुंदेला का पुत्र था। उसके राज्य की शाहजहां की सेना द्वारा तलाशी लेने के कारण उसने शाहजहां के खिलाफ विद्रोह कर दिया था, ठीक है, जिसे बाद में आपने देखा कि शाहजहां के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। तो क्या होगा इसमें? सी, सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, मुगल काल की सीमाएं किसके काल में चरमोत्कर्ष पर थी, यानी कि सबसे उच्च स्तर पर थी? तो ये देखोगे आप लोग किसके? औरंगजेब के। और याद रखिए, औरंगजेब के जित, बाद जितने भी मुगल शासक हुए वो सभी कमजोर थे। तो इस बाद आपने देखा है कि बहुत दिन तक मुगल साम्राज्य टिक भी नहीं पाया है, उसके बाद खत्म होता गया। तो सबसे ज़्यादा मुगल एक तरह से आप कह सकते हैं कि अंतिम शक्तिशाली शासक औरंगजेब ही था कि ये यही अभी तक मतलब अपनी मुगल जो भी राज्य की सीमाएं थी इन्हें संभाले हुए था। इसके मरने के बाद सब एक तरह से पतन हो गया इसका। तो इसमें क्या? सी।
क्वेश्चन है हमारा अगला, सल्तनत काल और मुगल काल में बीजों, खेती आदि के लिए दिए जाने वाले ऋण को क्या कहा जाता है? सल्तनत काल और मुगल काल में बीजों, खेती आदि के लिए दिया जाने वाला ऋण को क्या कहते थे? तो इसे कहते थे, आप लोगों को याद होगा, तकावी। क्या कहते थे? तकावी। ए ऑप्शन सही है। जो भी कृषि कार्य हुआ करते थे इनके लिए जो भी ऋण दिया जाता था उसे तकावी कह देते थे उस समय। ठीक है। क्वेश्चन है हमारा अगला, मुगल काल में अमल अमल गुजार किस क्षेत्र में था? अमल गुजार किस क्षेत्र में था? मुगल काल की बात कर रहा हूं। किस क्षेत्र से था ये? ये था राजस्व से। अमल गुजार अकबर के समय के अधिकारी होते थे। उनका कार्य होता है भूमि कार्य होता था भूमि राजस्व का मूल्यांकन और उसका संग्रह करना। ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने, किस राजा ने तंबाकू तंबाकू पर रोक लगा दी थी? किस राजा ने तंबाकू पर रोक लगा दी थी? तो आपको मालूम होना चाहिए कि जहांगीर ने। आज हमारी सरकारें, आपने देखा है कि इस तरह के कामों पर रोक नहीं लगा रही है, लेकिन आप समझिए उस तरह उस समय कितने अच्छे शासक हुआ करते थे कि तंबाकू इस तरह की चीज़ों पर रोक लगा दी थी। ये आपकी बात है अठारह सौ सत्रह की, जहांगीर के समय की। क्वेश्चन है हमारे सामने, मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना किसके काल में की? मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना किसके काल में की थी? तो ये था शेरशाह। कौन था? शेरशाह के काल में। पद्मावत रानी पद्मिनी के बारे में लिखा गया है इसमें महाकाव्य है। इसकी रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने की थी। तो क्या लगाओगे आप लोग? A option. Question है हमारे सामने, शास्त्रीय संगीत की सबसे ज्यादा पुस्तक किसके समय लिखी गई है? शास्त्रीय संगीत की सबसे ज्यादा पुस्तक किसके समय लिखी गई है? ये औरंगजेब के समय। तो क्या लग, लगाओगे आप? D option. Question है हमारे सामने, हुमायूं नामा की रचना किसने की? हुमायूं नामा की रचना किसने की? तो इसकी गुलबदन बेगम ने। क्या है? सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा अगला क्या है, शिवाजी के राज्य में राज्य का सब संपूर्ण प्रशासन कौन देखता था? शिवाजी के शासनकाल में राज्य का संपूर्ण प्रशासन कौन देखता था? आप सभी को मालूम होना चाहिए कि पेशवा पेशवा अष्ट प्रधान में सर्वप्रथम था।
आपने सुना होगा कि अष्टप्रधान ने किसके समय थी? ये आपके शिवाजी के ही समय है, मराठा सम्राटों के द्वारा। प्रथम पेशवा था पेथवा सॉरी प्रथम पेशवा मोरोपंत थे। कौन? मोरोपंत। कालांतर में पेशवा का पद बहुत शक्तिशाली हो गया और राजा नामत का ही राजा रहेगा। एक तरह से आप कह सकते हैं कि राष्ट्रपति, आप देखते हैं कि हमारा राष्ट्रपति सबसे ऊपर है, लेकिन वो नाम मात्र का है। जो भी फैसले होते हैं आप देखते हैं प्रधानमंत्री साहब लेते हैं। तो इसमें आपका ए ऑप्शन। क्वेश्चन है हमारा अगला, पुरंदर की संधि मराठा और मुगलों के बीच हुई। इसमें मुगलों की तरफ से किसने संधि की? इसमें मुगलों की तरफ से किसने संधि की थी? जयसिंह प्रथम ने। किसने? जयसिंह प्रथम ने। पुरंदर की संधि आपकी ग्यारह जून सोलह सौ पैंसठ को हुई। कब? ग्यारह जून सोलह सौ पैंसठ को। यह मराठा और मुगलों के बीच हुई थी। इसमें मुगलों की तरफ से जयसिंह प्रथम थे। इसके बाद शिवाजी को अपने कई किले मुगलों को देने पड़े थे। समझ रहे हैं? ये ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने, कोहिनूर हीरे का प्रथम स्वासी स्वामी कौन थे? आप लोग कई बार इसको सुनते भी रहते हैं, कोहिनूर हीरा। तो इसके प्रथम स्वामी कौन थे? इसके थे काकतीय। कोहिनूर कोहिनूर हीरा तेरहवीं सदी में गोलकुंडा की खान से निकाला गया था। यह पहले काकतीय राजाओं के पास था। किसके? काकतीय राजाओं के पास। लेकिन मलिक कपूर के आक्रमण के समय वहां के राजा प्रताप रुद्रदेव द्वितीय ने यह हीरा उन्हें भेंट दे दिया था, भेंट में दे दिया था। जिसके बाद एक खिजली खिलजियों के पास पहुंचा, फिर आपने देखा कि मुगलों के पास पहुंचा, अंत में रणजीत सिंह के पास रहा, जो सिखों की अंग्रेजों के द्वारा हार के बाद ब्रिटेन चला गया। तो आप याद रखिए, सबसे पहले काकतीय राजाओं के पास और लास्ट में अभी की बात करें तो ये ब्रिटेन में चला गया। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, महजरनामा किसने तैयार करवाया? महजरनामा किसने तैयार करवाया था? अकबर ने। महजरनामा पंद्रह सौ उन्यासी में अकबर ने तैयार की करवाया था। किसने? अकबर ने। इसे शेख मुबारक ने तैयार किया था, शेख मुबारक ने। महजरनामा के अनुसार अकबर राज्य का सबसे बड़ा इमाम बन गया था। इसमें आपका ए ऑप्शन सही होगा।
क्वेश्चन है हमारा अगला, सिकंदर ए सानी की उपाधि किसने धारण की थी? सिकंदर ए सानी की उपाधि किसने धारण की थी? आपको मालूम होना चाहिए कि अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत का एक बहुत ही महत्वाकांक्षी शासक था। उसने सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण की की थी, जिसका एक तरह से अर्थ होता है कि दूसरा सिकंदर, अलेक्जेंडर। सिकंदर महान कौन था, इसके बारे में हम लोगों ने Biography भी आपकी कवर की हुई है, तो आप लोग एक बार देख जरूर लिया करिएगा Biography. इस तरह के क्या है कि विस्तार से मालूम चल जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि आपकी पूरी इतिहास में प्राचीन काल से ही कवर किए जा रहे हैं, सभी लोगों के बारे में बताया जा रहा है, तो उनके बारे में भी आप लोग पढ़ते रहा करिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किस वंश के राजाओं ने करवाया? खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किस वंश के राजाओं ने करवाया? तो आप देखेंगे चंदेल राजाओं ने। ए ऑप्शन सही है। ये आपकी ग्यारह से बारहवीं सदी में के करीब करवाया गया था। यहाँ आप कुल मिलाकर पचासी मंदिर हुआ करते थे, जिनमें आप देखेंगे अभी वर्तमान में तो पच्चीस मंदिर शेष रह गए और बाकी नष्ट हो गए। खजुराहो चंदेल वंश की राजधानी भी रही है। यहाँ महादेव का कंदारिया महादेव मंदिर बहुत ही प्रसिद्ध है। ये आपका मध्य प्रदेश के खजुराहो छतरपुर जिले में पड़ता है। ठीक है, विश्व विरासत स्थलों में भी इसे शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम बार मंगोलों के प्रवेश के समय दिल्ली पर किसका शासन था? भारत में प्रथम बार जब मंगोलों का प्रवेश हुआ उस समय दिल्ली पर किसका शासन था? आप लोगों को याद रखना चाहिए, इल्तुतमिश का। किसका? इल्तुतमिश का। क्या करेंगे? सी ऑप्शन सही होगा बिल्कुल। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अब्दुल हमीद लाहौरी द्वारा लिखित पादशाहनामा किस राजा के राज्य के बारे में रचना है? यानी कि आप कह सकते हैं जो अब्दुल हमीद लाहौरी द्वारा लिखित है पादशाहनामा, ये किस राजा के बारे में बताता है, किस राजा के बारे में जानकारी देता है? तो ये आपको मालूम होना चाहिए, शाहजहां। क्या? शाहजहां। डी ऑप्शन सही है। यह आप समझ सकते हैं कि अब्दुली या पूछ लेगा आपके जैसे पाद पादशाहनामा की स्थापना किसने की थी, तो आप रचना किसने की थी, तो अब्दुल हमीद लाहौरी भी। इसे भी आप लोग याद रखिए। याद रखिए, मैंने हमेशा बोला है कि आप लोगों से कि हम लोग किताबें कितनी भी पढ़ लीजिए, आपको किरण सामान्य ज्ञान की बुक्स कवर करवा दी गई है। मुझे नहीं लगता है कि वनडे एग्जाम में आपका उससे बाहर कोई क्वेश्चन जाएगा। अब रह गया है कि आपको क्वेश्चंस बनाने आना चाहिए, क्योंकि आप देखते हैं कि क्वेश्चंस ही ना बना पाएँ तो फिर हम लोग कैसे सॉल्व कर पाएंगे। तो इसके लिए मैं सोच रहा हूँ कि हज़ार से पंद्रह पंद्रह सौ क्वेश्चंस सॉल्व करवा दूँ आपके, तो कम से कम आपको अंदाज़ा रह जाएगा। आगे आप लोग करते रहिए, पढ़ते रहिए मेहनत, और जो भी आपकी मतलब जो भी चाहिए आपको बताते रहना।
देता रहूँगा, प्रोवाइड करवा दूंगा। अगला क्वेश्चन है, हमीम हमाम किस राजा के शाही स्कूल का मुख्य संचालक था? ये था अकबर के। ये ऑप्शन सही है। अक, अकबर के नवरत्नों में से एक भी था ये। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कुछ दिनों में पशु हत्या के लिए किसने बैन लगाया था? कुछ दिनों पर मतलब कुछ दिनों के लिए किसने पशु हत्या पर पशु हत्या के लिए किसने बैन लगाया था? अकबर ने। ये आपकी पंद्रह सौ तिरासी में अकबर ने पशु हत्या पर रोक लगा दी थी। हालांकि यह रोक कम ही समय के लिए थी, अल्पकालिक ही रही है। उसके बाद फिर दोबारा चालू हो गई। क्वेश्चन है हमारा अगला, उस्ताद ईसा किस इमारत से संबंधित था? तो ये तो आप लोग जानते होंगे सभी लोग, ताजमहल। आप लोग इसके दर्शन भी करने यानी कि यहाँ घूमने भी जाते हैं, समझ रहे हैं। आशिक आशिक कुछ ज़्यादा ही इसे महत्व देते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या है? सही है, देना भी चाहिए, बस अपने करियर पर थोड़ा ध्यान देते रहिएगा। मालूम चला कि आशिकी के चक्कर में आशिक भी यहाँ से निकल गया और मिला भी कुछ नहीं, इसलिए अगर करियर बना लिया तो सब कुछ मिल जाएगा। सूर सागर के किस सूर सागर किसके समय लिखी गई? सूर सागर किसके समय लिखी गई है? तो अकबर के समय लिखी गई है। बी ऑप्शन सही है। और किसने लिखी थी ये? सूरदास ने। किसने? सूरदास ने। और एक बात और याद रखिए, रामचरितमानस की रचना किसने की थी? ये भी इसी समय की इसी समय रचित हुई है, तो तुलसीदास साहब ने। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। विक्रमपुरी और विजयपुरी किस राजा की राजधानियां थी? विक्रमपुरी और विजयपुरी किस राजा किस राजा की राजधानियां थी? तो ये थी आपकी विजय सेन की। बी ऑप्शन सही है। सेन वंश बंगाल का एक राजवंश था, उसी का शासक था विजय सेन। क्वेश्चन है हमारा अगला, गहड़वाल वंश की स्थापना किसने की थी? गहड़वाल वंश की स्थापना किसने की थी? तो आपको मालूम होगा चंद्रदेव ने। ये कन्नौज का वंश हुआ करता था गहड़वाल, गहड़वाल, गढ़हबाल, गढ़हबाल। इसकी स्थापना दस सौ नब्बे में चंद्रदेव ने की थी। इसके बाद आप गोविंद चंद को भी देखते हैं ग्यारह सौ चौदह से ग्यारह सौ चौवन के बीच। ये मतलब महान शासक था गोविंद चंद।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, जयचंद किस युद्ध में लड़ते हुए मारा गया? जयचंद किस युद्ध में लड़ते हुए मारा गया था? तो आपको मालूम मालूम होगा कि चंदावर के युद्ध में। ये आपका कब हुआ था? ग्यारह सौ चौरानवे में। तराइन का पहला युद्ध आपका ग्यारह सौ इक्यानवे में, दूसरा ग्यारह सौ बानवे में, और उसके बाद हुआ था आपका, देखा होगा ग्यारह सौ चौरानवे में आपका चंदावर का युद्ध होता है जयचंद और मोहम्मद गौरी के बीच। इसमें क्या हुआ था कि जयचंद लड़ते हुए मारा गया था। क्वेश्चन है अगला हमारा, पेशवा बाजीराव ने किस राजपूत राजा की मदद की? पेशवा बाजीराव ने किस राजा राजपूत राजा की मदद की थी? तो ये थे छत्रसाल। राजपूत राजा छत्रसाल की बंगस खान द्वारा हार जाने पर बाजीराव पेशवा ने उनकी मदद की थी। बंगस खान मुगल का सेनापति हुआ करता था जो पठान था। बंगस युद्ध में हार गया और वापस लौट गया था उसके बाद। क्वेश्चन है हमारे सामने, श्री हर्ष किसके दरबारी कवि थे? श्री हर्ष किसके दरबारी कवि थे? तो मालूम होगा आपको जयचंद के। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, राजशेखर किस गुर्जर प्रतिहार वंशी राजा के दरबारी कवि थे? तो ये थे महेंद्रपाल प्रथम के। राजशेखर गुर्जर प्रतिहार वंशी राजपूत जो राजा महेंद्रपाल सिंह थे, इनके प्रथम इनके दरबारी कवि थे। इनकी रचना की बात करें तो काव्य मीमांसा इनकी रचना थी। क्वेश्चन है हमारे सामने, जाटों का प्लेटो किसे कहा जाता था? जाटों का प्लेटो किसे कहा जाता था? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए सूरजमल को। सूरजमल आपका सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ तक भरतपुर में जाट राजवंश का राजा रहता है, उसे जाटों का प्लेटो कहा जाता है। भरतपुर राजस्थान की बात की जा रही है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या पूछ रहा है अगला क्वेश्चन? गोकुला जाट ने औरंगजेब के खिलाफ विद्रोह कहाँ किया था? गोकुला जाट ने औरंगजेब के खिलाफ विद्रोह कहाँ किया था? तो ये किया था मथुरा में। मथुरा में आपका सोलह सौ उनहत्तर से सत्तर में गो, गोकुला जाट के नेतृत्व में जाटों ने औरंगजेब के खिलाफ विद्रोह कर दिया। गोकुला जाट एक जमींदार हुआ करता था। जाटों के इस विद्रोह का मुख्य कारण हिंदू मंदिरों का तोड़ा जाना है, क्योंकि आप जानते हैं कि औरंगजेब के समय सबसे ज़्यादा हिंदू मंदिर तोड़े गए और हिंदू हिंदुओं का अपमान भी किया गया। इसी कारण आपने देखा होगा हिंदू महिलाओं का भी अपमान किया गया, इसीलिए विद्रोह हुआ। लेकिन इस विद्रोह को दबा दिया गया था औरंगजेब के बाद, औरंगजेब ने।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अरबों ने सिंध पर हमला पहला आक्रमण कब किया? अरबों ने सिंध पर पहला आक्रमण कब किया? ये किया था आपका सात सौ बारह में, सात सौ बारह ईस्वी में। ये आपका इस आक्रमण का मोहम्मद बिन कासिम ने नेतृत्व किया था। इस नाम को भी याद रखिए, मोहम्मद बिन कासिम। इस समय आपके सिंध के राजा हुआ करते थे दाहिर, दाहिर, और इसमें युद्ध में वीर गति को ये प्राप्त भी हो गए थे जब ये युद्ध हुआ। क्वेश्चन है हमारा, तारीख फिरोज शाही किसकी रचना है? तारीख फिरोज शाही की रचना किसने की या किसकी रचना है? तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि जियानुद्दीन बर्नी की। ए ऑप्शन सही है। इसमें आप देखेंगे कि मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज तुगलक के बारे में विस्तार से जानकारी मिलती है इसमें, तो ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने, पद्मावत की रचना किसने की? इस पर कई बार बात कर चुका हूं, मलिक मोहम्मद जायसी। इसमें आप देखेंगे कि जो पद्मावत रानी पद्मिनी थी, उनकी सुंदरता और जौहर का वर्णन इसमें किया गया है। इसकी रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने पंद्रह सौ चालीस में की थी। कब? पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में। क्वेश्चन है हमारे सामने अगला, किताब ए रेहला की रचना किसने की? किताब ए रेहला की रचना किसने की? तो ये थे आपके इब्न बतूता। किताब ए रेहला की रचना इब्न बतूता ने की थी, याद रखिए। उसमें इसने अपनी यात्रा का वृत्तांत लिखा है, जो इसने यात्रा की थी। इब्न बतूता एक मोरक्को का यात्री था। ये भी आपका कई बार पूछ लेता है कि इब्न बतूता कहाँ का यात्री था? मोरक्को का, जो मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत आया था और उसने आठ साल तक दिल्ली के काजी के पद पर भी कार्य किया। तो पूछेगा आपसे, कई बार पूछ लिया है कि इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? मोहम्मद बिन मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने, साइबेरिया के सारस और डोडो की चित्र किस मुगल चित्रकार ने बनवाई? साइबेरिया के सारस और डोडो की चित्र किस मुगल चित्रकार ने बनवाई थी? तो ये थे आपके उस्ताद मंसूर। उस्ताद मंसूर एक मुगलकालीन चित्रकार हुआ करते थे। उसने अपनी चित्रकारी अकबर के राज्यकाल के आखिरी वर्षों में शुरू की और बाद में आप देखेंगे कि जहांगीर के समय कार्य किया इसने। जहांगीर का काल मुगल चित्रकार का स्वर्ण काल कहलाता है। जहांगीर का काल मुगल चित्रकला का स्वर्ण का युग कहा जाता है इसे, याद रखिए। ये भी आपका कई बार क्वेश्चन बन जाता है कि मुगल काल में चित्रकला का स्वर्ण काल किस काल को कहते हैं, किसके काल को? जहांगीर के। ठीक है।
क्वेश्चन है हमारे सामने, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की? राष्ट्रकूट वंश की स्थापना दंती दुर्ग ने की थी। ये आठवीं सदी की बात है, आठवीं सदी में की गई थी। क्वेश्चन है हमारे सामने, संगम काल में पिल्लई शब्द किसके लिए प्रयोग किया प्रयोग होता था? संगम काल में पिल्लई शब्द किसके लिए प्रयोग होता था? ये आपका छात्र के लिए, यानी कि विद्यार्थियों के लिए। संगम काल आप जानते हैं कि तमिलनाडु का एक प्रमुख काल रहा है दक्षिण भारत में। क्वेश्चन है हमारे सामने अगला, जूना खां किस राजा का असली नाम था? जूना खां किस राजा का असली नाम था? ये था आपका मोहम्मद बिन मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक का असली नाम जूना खां था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, गाजी मलिक ने किस वंश की स्थापना की थी? गाजी मलिक ने किस वंश की स्थापना की थी? तुगलक वंश की, ग्यासुद्दीन तुगलक, समझ रहे हैं, गाजी मलिक भी कहते हैं इसे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अकबर ने विभिन्न टकसालों के कामकाज का केंद्रीकरण कब किया? अकबर ने विभिन्न टकसालों के कामकाज का केंद्रीय केंद्रीकरण कब किया? तो ये पंद्रह सौ सत्तर सत्तर की बात है, पंद्रह सौ सत्तर, बी ऑप्शन सही होगा आपका। क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से किस युद्ध में तोपों का पहली बार उपयोग हुआ था? आप समझ रहे हैं, निम्नलिखित में से किन किस युद्ध में तोपों का पहली बार उपयोग हुआ था भारत में? तो आप सभी को मालूम हुआ कि पानीपत का प्रथम युद्ध ये कब हुआ? पंद्रह सौ छब्बीस में। किस किस के बीच हुआ है? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। इस युद्ध में आपने देखा कि बाबर की जीत हुई थी, इब्राहिम लोदी मारा गया था। तो ये भी आपका पूछ लेता है कि पानीपत का पहला युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस, दूसरा पंद्रह सौ छप्पन, तीसरा सत्रह सौ इकसठ। ठीक है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, सैन वंश की स्थापना किसने की? सैन वंश की स्थापना किसने की? हेमंत सेन ने। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन सा डिक्कन डिक्कन क्षेत्र में गुरिल्ला युद्ध का अग्रणी माना जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा डिक्कन क्षेत्र में गुरिल्ला युद्ध का अग्रणी माना जाता है? तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि मलिक अंबर, मलिक अंबर, सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने अगला क्या है, दीन ए इलाही धर्म को सर्वप्रथम किसने ग्रहण किया? बीरबल ने। किसने? बीरबल ने। दीन ए इलाही अकबर द्वारा चलाया गया एक धर्म था और याद रखिए इसे स्वीकार करने वाले प्रथम व्यक्ति थे बीरबल। कौन थे? बीरबल।
क्वेश्चन है हमारे सामने, औरंगजेब की मृत्यु के बाद हिंदुओं पर से जजिया कर किसने हटा दिया था? औरंगजेब की मृत्यु के बाद हिंदुओं पर से जजिया कर किसने हटा दिया था? ये था जहांदर शाह। कौन था? जहांदर शाह। बी ऑप्शन सही है। औरंगजेब ने सोलह सौ उन्यासी में हिंदुओं पर जजिया कर लगाया, जिसे आगे चलकर आपने देखा कि जहां जहांदार शाह ने इसे हटा दिया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, भारतीय इतिहास में राजा बनाने वाला किसे माना किसे कहा जाता है? भारतीय इतिहास में राजा बनाने वाला किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है सैयद बंधु को। ए ऑप्शन सही है। अब्दुल अब्दुल्ला खां और हुसैन अली दो भाई हुआ करते थे, जिन्हें भारतीय इतिहास में राजा बनाने वाला कहा जाता है। ये मेसोपोटामिया में से आए हुए थे और पटियाला में बस गए थे। इन्होंने औरंगजेब के बाद उत्तराधिकार के युद्ध में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई थी, इसीलिए इन्हें राजा बनाने वाला कहा जाता है। क्वेश्चन है हमारे सामने अगला, नादिर शाह के आक्रमण के समय मुगल राजा कौन था? नादिर शाह के आक्रमण के समय मुगल राजा कौन था? ये था मोहम्मद शाह। डी ऑप्शन सही है, मोहम्मद शाह। इसे रंगीला भी जानते हैं आप लोग, रंगीला के नाम से। क्वेश्चन है अगला हमारे सामने, कश्मीर में शालीमार और निशात बाग किसने बनवाया? कश्मीर में शालीमार और निशात बाग किसने बनवाया था? ये जहांगीर ने बनवाया था। बी ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन है अगला हमारे सामने, इनमें से कौन अमीर खुसरो के गुरु थे? इनमें से कौन अमीर खुसरो के गुरु थे? तो ये थे आपके निजामुद्दीन औलिया। यह एक सूफी संत थे। क्या थे? सूफी संत थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में किसने श्री भाष्य की रचना की? रामानुजाचार्य रामानुजाचार्य ने। ए ऑप्शन सही होगा, इन्होंने श्रीभाष्य की रचना की थी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, सूरदास किसके शिष्य थे? सूरदास किसके शिष्य थे? तो मालूम होना चाहिए कि वल्लभाचार्य के। किसके? वल्लभाचार्य के। क्वेश्चन है हमारे सामने, कृष्णदेवराय ने कहाँ के प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण करवाया? कृष्णदेवराय ने कहाँ के प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण कराया? तो ये हजारा। कृष्णदेवराय ने विजयनगर साम्राज्य के सर्वश्रेष्ठ शासक थे। किसके? विजयनगर साम्राज्य के। उन्होंने पाँच पाँच सौ नौ से पंद्रह सौ तीस तक राज किया। इन्होंने हजारा मंदिर के निर्माण भी करवाया था। ठीक है, तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर। तो आपका छठवां टेस्ट खत्म होता है। तो चलिए अगले सातवें टेस्ट में हम लोग मिलते हैं। अच्छे से पढ़ते रहिए आप लोग।